Hello and welcome you all मैं हूं Dhananjay. Israel और Iran के बीच में संबंध कैसे हैं ये तो हम सभी को मालूम है। इसी प्रोसेस में आगे बढ़ते हुए आज के सुबह Israel के द्वारा Iran के अंदर कुछ सेलेक्टेड मिलिट्री बेसिस के ऊपर बॉम्बिंग की गई है, जिस अटैक के बारे में Israel का ये मानना है कि उन्होंने बहुत बड़ा डैमेज पहुंचाया है Iran को। और जहां पे बात किया जाए Iran के बारे में तो Iran का ये कहना है कि Israel के द्वारा अटैक तो किए गए, लेकिन इस अटैक में Iran को बहुत ही बेयर मिनिमम डैमेज पहुंचा है। और साथ ही जब तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तब तक एक और रिपोर्ट हमारे सामने आती है जहां पे यह दावा किया जा रहा कि Israel के द्वारा Iran को मल्टीपल रिपोर्ट्स भेजे गए थे या इंफॉर्मेशन भेजे गए थे, जहां पे Iran को पहले ही बता दिया गया था कि Israel किस दिन अटैक करेगा और किन सब लोकेशंस के ऊपर वो अटैक करेगा। यानी कि इस एयर स्ट्राइक के बारे में Israel और Iran के बीच में पहले ही मैच फिक्स्ड हो चुकी थी। Israel और Iran के बीच में संबंध क्यों खराब है ये मैं मान के चलता हूं कि अब तक हम सभी को मालूम पड़ चुका होगा। यहाँ पे साथ में मैं एक बात और भी ऐड करना चाहूंगा कि जियोपॉलिटिक्स में जो चीज हमें जैसा दिखता है वैसा होता नहीं है। यहाँ पे ये भी पॉसिबिलिटीज बन, बन सकते हैं या बनते होंगे कि Israel के बहुत सारे ऐसे ऑफिसर्स या लीडर्स होंगे जिनके संबंध Iran के पॉलिटिशियंस या वहां के लीडर्स के साथ काफी अच्छे होंगे। और इसके बारे में ऐसा नहीं है कि आप वेरीफाई नहीं कर सकते हैं, हमारे सामने समय दर समय ऐसे बहुत सारे आर्टिकल्स आते हैं जो इस बात की पुष्टि करती है। अगर हम रिसेंट अटैक के बारे में बात करें जो Israel के द्वारा किया गया है, जहां पे Israel के द्वारा या कुछ वैसे मीडियाज के द्वारा जो बहुत हद तक प्रो इजरायली है, उनका कहना है कि Israel के द्वारा Iran के ऊपर तीन हिस्सों या तीन वेव्स में अटैक किए गए हैं। वहीं पे अगर हम कुछ वैसे मीडियाज की माने तो जो बहुत हद तक Iran की तरफ सपोर्ट होके बोलते हैं, तो उनका कहीं से भी ये जिक्र नहीं है कि स्पेसिफिकली तीन वेव्स में ही अटैक किए गए हैं। लेकिन ऑलमोस्ट सभी मीडियाज में एक बात तो ऑलमोस्ट कॉमन है, वो ये है कि जो टारगेटेड एरिया थे वो सिर्फ और सिर्फ मिलिट्री बेसेस थे और यहाँ पे कितने डैमेज हुए हैं इसके बारे में भी अब तक कोई एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन नहीं है। इसी महीने के एक तारीख को Iran के द्वारा लगभग 200 या उससे कुछ अधिक मिसाइल्स डायरेक्टली दागे गए थे Israel के ऊपर, और उसके पीछे का वजह था कि इजरायली डिफेंस फोर्सेस लेबनान के सदर्न हिस्से में वो ग्राउंड इन्वेजन करता है और साथ में बैक टू बैक बहुत सारे hezbollah के कमांडर्स हो गए या हमास के कमांडर्स को मारा जाता है। क्योंकि Iran एक शिया सेक्ट को फॉलो करने वाला देश है, तो इसीलिए चाहे लेबनान हो गया, सीरिया हो गया, इराक हो गया, इन सब देशों में बहुत ही टारगेटेड तरीके से खास करके शिया सेक्ट को फॉलो करने वाले बहुत सारे जो लोग हैं उनको मिला के एक आर्म्ड ग्रुप्स का फॉर्मेशन किया गया है। और बहुत हद तक हम कह सकते हैं कि ये सारे जो आर्म्ड ग्रुप्स है वो वही करते हैं जो Iran उनसे करवाना चाहता है। इसका यहाँ से ये भी मतलब हो गया कि ये सारे जो प्रॉक्सीज है या आर्म्ड ग्रुप्स हैं इनको बहुत हद तक जो ट्रेनिंग है वो दिया जाता है Iran के द्वारा। चाहे हम बात कर ले हमास के बारे में या hezbollah के बारे में या ऐसे ही जो प्रॉक्सीज और काम कर रहे हैं इराक में या सीरिया में। तो पिछले साल के सात अक्टूबर से जब हमास ने अटैक किया था तो उसके बाद से बहुत हद तक ये सारे जो प्रॉक्सीज हैं वो भी अटैक करना शुरू कर दिए थे Israel के ऊपर। क्योंकि Israel के पीछे अनकंडीशनल सपोर्ट है यूएसए का, तो इसीलिए इन सब जो प्रॉक्सीज का जो अटैक था उसको बहुत हद तक Israel एब्जॉर्ब कर लिया। लेकिन कोई भी देश अगर एक लिमिट के बाद या एक हद के बाद अधिक वॉर में उलझा रहता है तो जो डैमेज होता है वो दिखना शुरू हो जाता है। तो यहाँ पे भले Israel ये क्लेम करे या Iran ये क्लेम करे कि उनको कोई डैमेज नहीं हुआ है, लेकिन जो ग्राउंड रिपोर्ट है उसके हिसाब से इन देशों को डैमेज तो डेफिनेटली हो रहा। भले इन सब देशों के जो लोग हैं वो डायरेक्टली ना मारे जा रहे हों, लेकिन इनके जो बिजनेसेस है उसको काफी नुकसान पहुंच रहा। और ये बहुत ही एक कॉमन मेंटालिटी है कि जब भी कोई देश किसी के ऊपर स्ट्राइक करता है या अटैक करता है तो वो उस अटैक को बहुत ही बढ़ चढ़ कर छापता है, और साथ में जिस देश के ऊपर अटैक किया जाता है वो देश यही क्लेम करता है कि उसके ऊपर अटैक्स तो हुए हैं लेकिन उस अटैक का उनके ऊपर कोई खास डैमेज नहीं हुआ है। एग्जैक्टली कुछ इन्हीं सब शब्दों का इस्तेमाल किया गया है Israel के द्वारा भी और Iran के द्वारा भी। और जहां तक बात किया जाए तो Iran ऑफिशियली ये एक्सेप्ट करता है कि Israel के द्वारा जो एयर स्ट्राइक्स किए गए हैं उसमें उनके दो सोल्जर्स मारे जाते हैं, लेकिन उन दोनों सोल्जर्स का जो पर्सनल डिटेल्स है या उनके क्या नाम है उसको डिस्क्लोज नहीं किया जाता है। अगर नॉर्मली कोई भी देश अपने दुश्मन देश के ऊपर अटैक करता है तो जो सबसे मोस्ट प्रेशियस या सेंसिटिव जगह होते हैं उसी के ऊपर अटैक किया जाता है। लेकिन जिस तरीके से Israel अटैक करता है, यानी कि वो Iran के न्यूक्लियर फैसिलिटीज और ऑयल फैसिलिटीज को टारगेट नहीं करता है, तो यहां से भी एक जो संदेह है वो निकलता हुआ आ रहा। और जहां तक बात किया जाए Iran के द्वारा, तो उनका बढ़ चढ़कर कुछ ऐसा क्लेम है जैसे कि Iran के पास जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसका इस्तेमाल करके ऑलमोस्ट जो सभी रॉकेट्स या मिसाइल्स दागे गए हैं Israel एयरफोर्स के द्वारा, उन सभी को नाकाम कर दिया गया है। तो यहाँ पे मे भी दिमाग में एक सवाल आ सकता है कि क्या Iran के पास भी एयर डिफेंस सिस्टम है? तो बीते कुछ सालों में Iran और रशिया के बीच में संबंध काफी अच्छे हुए हैं। एक तो वजह है रशिया यूक्रेन वॉर, जहां पे यूएस और उसके अलायंस कंट्रीज बढ़ चढ़कर सपोर्ट कर रहे हैं यूक्रेन को, और उसके बाद शुरू हो जाता है मिडिल ईस्ट में क्राइसिस। तो जब भी सिचुएशन इस तरीके का होता है तो वो एक ऑटोमेटिकली ग्रुप को क्रिएट कर देता है। तो बहुत हद तक आज के डेट के जो संबंध है Iran और रशिया के बीच में, हम कह सकते हैं कि ये शायद अपने गोल्डन एज में है। और ये हमारे सामने आ गया axios.com का आर्टिकल, जहां पे बहुत ही क्लियर और स्पष्ट शब्दों में लिखा हुआ है कि Israel के द्वारा Iran के ऑफिशियल्स को बहुत ही वेल इन एडवांस बता दिया गया था कि Israel कहां पे अटैक करेगा और कहां पे अटैक नहीं करेगा। और साथ में Israel के द्वारा Iran को यह भी कहा गया था कि हमारे द्वारा जो अटैक किया जाएगा आप उसका बदला नहीं लेंगे। अगर किसी भी तरीके से Iran रिटेलिएट करता है और Iran के द्वारा जो अटैक होगा उसमें अगर किसी भी तरीके का सिविलियन की जान जाती है तो फिर से Israel अटैक करेगा। और जब इस मैटर के बारे में Israel के पीएमओ से पूछा गया तो वहां से कोई भी कमेंट नहीं आया। और बाय the way, अगर किसी को ये लगता है कि axios.com कॉम कोई हल्का फुल्का एक न्यूज़ एजेंसी या एक न्यूज़ पोर्टल है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इनके बहुत सारे जो इन्फॉर्मेशन होते हैं वो काफ़ी एक्सक्लूसिव होते हैं और साथ में रिलायबल भी काफ़ी होते हैं। अगर आप बहुत ही ऑनेस्टली देखें तो ना ही तो Iran कभी भी एक फुल ब्लोन वॉर में उतरना चाहेगा, ना ही तो कभी Israel उतरना चाहेगा। बहुत हद तक जो Israel के मिलिट्री कैपेबिलिटीज हैं वो इस पूरे वॉर में काफ़ी तरीके से एक्सपोज हुए हैं और इनके भी ऑलमोस्ट हर रोज इनके जो सोल्जर्स हैं वो मारे जा रहे हैं। तो किसी भी देश के लिए जब उस सरकार के खिलाफ विद्रोह जब अंदर से होना शुरू होता है तो उस सरकार के लिए उस विद्रोह को रोक पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। और आज के डेट में विद इन Israel जो वहाँ के कॉमन सिविलियंस है वो बढ़ चढ़कर नेतन्याहू के बारे में या उनके खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो जो सिचुएशन हमें बाहर से दिखता है वो सिचुएशन अंदर से बिल्कुल भी नहीं होता है। और यहाँ पे ये भी चांसेस हो सकते हैं कि जो लीडर्स वगैरह हैं वो अपने आप को पॉलिटिक्स में और भी बना के रखने के लिए इस तरीके का जो वॉर है उसको प्रमोट करते हैं और एक बार तुम अटैक करो, एक बार हम अटैक करेंगे और अटैक करने के पहले हम एक दूसरे को इन्फॉर्मेशन बता देंगे। और जहां तक बात किया जाए यूएस के हिपोक्रेसी के बारे में तो उसका फिर कहना ही क्या, जहां पे यूएस का ये कहना है कि अगर Israel के ऊपर अटैक किया जाएगा तो यूएस Israel को बचाने के लिए आ जाएगा। और जहां तक बात किया जाए आज के अटैक के बारे में तो यूएस का ये ऑफिशियली मानना है कि इस अटैक के बारे में Israel उनको पहले ही बता दिया था, लेकिन इस ऑपरेशन में उनका कोई रोल नहीं है। सिंपली आप इसको कुछ ऐसा समझ लें कि सामने वाला का कत्ल करने वाला है कोई, उसके बारे में आपको पहले ही खबर है और आप कह रहे हो कि आपका इसमें कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.